हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने किचन में लेके आए हैं ice cream की रेसिपी, जिसे हम बहुत ही आसानी से बनाएँगे और एकदम क्रीमी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा लगेगा ही कि नहीं इसे हमने घर पे बना के तैयार किया है और इसे जो भी खाएगा वो आपकी तारीफ़ ही करेगा। जब आप एक बार इस तरह से ice cream को घर पे बनाएँगे तब आप मार्केट से ice cream लाना छोड़ देंगे। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my YouTube channel Shilpi house wife kitchen में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले हमें लेना है दूध। हमने यहाँ पे ढाई सौ एम एल के करीब ले लिया है दूध और इसको हम डाल देंगे एक पैन में और गैस को ऑन कर देंगे। फिर उसके बाद हमने इसमें डाल दिया है एक कटोरी के करीब चीनी। चीनी डालने के बाद अब इसको हमें मेल्ट होने तक पकाना है। तो उससे पहले हमें क्या करना है कि इसमें से हम थोड़ा सा दूध जो है निकाल लेंगे। तीन से चार चम्मच के करीब हम इसमें से दूध निकालेंगे। फिर इसके बाद हमें इसमें क्या करना है कि इसमें हमें डालना है कस्टर्ड पाउडर। तो कस्टर्ड पाउडर यहाँ पे हमारा वेनिला फ्लेवर है। इसको हम डाल के खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो दूध में भी हमारा जो है कि अच्छी तरह से बॉईल होने लगा है और इसमें हमें ये जो हमने कस्टर्ड पाउडर मिक्स किया है ना, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। इसको डालने के बाद अब हमें इसे लगातार चलाते रहना है, क्योंकि दूध हमारा जो है यहाँ पे थिक होने लगेगा। तो चलिए इसे हम थोड़ा पकाते हैं। इसको हमें लगातार चलाते रहना है, नहीं तो क्या होगा कि ये जो है ना जलने लगेगा, नीचे से एकदम कढ़ाई में चिपक जाएगा। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है हमारा घोल काफ़ी अच्छी तरह से थिक होने लगा है। हमें इसको तीन से चार मिनट तक एकदम मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना है चलाते हुए। तो अब आप देखेंगे कि हमारा बैटर लगभग करीब मतलब कि तैयार ही हो गया है। ये देखिए कुछ ऐसा हो गया है बैटर। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे बैटर तैयार होने के बाद अब हम गैस को कर देंगे बंद। बंद करने के बाद अब अब इसे हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो हमने इसे रख दिया अब ठंडा होने के लिए। चलिए तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। हमने लिया है यहाँ पर amul fresh cream. मैं इसको एक बर्तन में निकाल लूँगी। तो क्रीम को मैं थोड़ा सा पहले से ही निकाल दी थी, तो थोड़ा सा क्रीम जो है पिघल गया, कुछ क्रीम जो है यहाँ पे अभी थिक भी है। अब इसको हमें क्या करना है, मिक्सर की मदद से, अगर आपके पास इलेक्ट्रिकल ब्लेंडर है तो आप उससे भी मिक्स कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको मिक्सर से मिक्स कर रही हूँ। इसको हमें लगातार चलाते हुए दोनों हाथों से जो है कि मेरे एक हाथ में दर्द होने लगा तो मैं दूसरे हाथ से फिर चलाने लगी। इसको हमें लगातार इसको चलाते हुए इसको मिक्स करना है जब तक ये एकदम क्रीमी टेक्सचर में ना हो जाए। तो मैं इसको 10 से 12 मिनट तक मैं इसको लगातार जो है इसको मिक्स की हूँ इस तरह से। अब आप देखेंगे कि हमारा जो है ना क्रीम काफ़ी क्रीमी टेक्सचर में आ गया है इस तरह से। तो अब हमें इसमें क्या करना है कि यहाँ पे अब हम इसमें डाल देंगे हमने जो कस्टर्ड पाउडर का बैटर बना के तैयार किया है ना, अब इसमें हमें इसे भी डाल देना है। सारे बैटर को खूब अच्छी तरह से हम इसमें डाल देंगे। बैटर ठंडा होना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे भी हमें खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि जो है कि हमारा जो है कस्टर्ड पाउडर का मिक्सर और फ्रेश क्रीम जो है दोनों अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँ। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा जो है बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है सारी चीज़ें। तो चलिए इसे हम सेट होने के लिए रखते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक जो है चॉकलेट वाला बॉक्स। आप किसी भी चीज़ में इसको रख सकते हैं सेट होने के लिए। तो मैं इसमें अब क्या करूँगी, सारे जो है आइसक्रीम के बैटर को इसमें मैं डाल दूँगी। तो ये देखिए एकदम बॉक्स भर गया। अब इसे मैं क्या करूँगी, इसको कवर करके फ्रिज में एक से डेढ़ घंटे के लिए रख दूँगी इसको सेट होने के लिए। तो चलिए हम इसे रख देते हैं। एक से डेढ़ घंटे बाद हमने इसको वापस फिर से निकाल लिया है और उसके बाद आप देखेंगे कि हमारा जो है आइसक्रीम बहुत ही अच्छी तरह से सेट होने लगा था। तो अब इसे हमें क्या करना है, एक बाउल में है आधी आइसक्रीम जो है हम निकाल लेंगे। यहाँ पे मैं आधी आइसक्रीम एक बाउल में निकाल ली हूँ। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे मैंने ले लिए हैं थोड़े से टूटी फूटी। मेरे पास रेड कलर का ही टूटी फूटी था, आपके पास अगर ग्रीन कलर येलो कलर जो भी आप इसमें डाल सकते हैं। अगर हम तो मतलब जब हम बैटर डालते हैं ना इसमें सेट होने के लिए, अगर हम तुरंत इसमें टूटी फूटी डालेंगे तो ये क्या होगा कि ना सारा टूटी फूटी सिर्फ नीचे जाके बैठ जाएगा तली में। तो इससे क्या होगा कि ये पूरे आइसक्रीम में नहीं आएगा। तो इसीलिए हम इसको आधा सेट होने के बाद ही इसमें हम टूटी फूटी डालेंगे। आप चाहे तो शुरू में ही डाल सकते हैं इसमें। अब इसमें थोड़ा थोड़ा आइसक्रीम डालने के बाद इसमें मतलब टूटी फूटी भी डालते जाएंगे। दो से तीन लेयर के करीब मैंने इसमें कर लिया आइसक्रीम को। फिर उसके बाद हमने ऊपर से भी इसमें जो है कि टूटी फूटी डाल देंगे। टूटी फूटी डालने के बाद जो हमारा आइसक्रीम जो है vanilla flavour, tutti frutti flavour, मतलब बहुत ही गजब का आइसक्रीम बनके रेडी होगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए देखने में अभी से ही कितना अच्छा ये लग रहा है। तो अब इसे हमें क्या करना है, फिर से कवर करके अब इसे हमें रख देना है सात से आठ घंटे के लिए फ्रिज में, ताकि आइसक्रीम हमारी बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो ये देखिए सात से आठ घंटे बाद मैंने आइसक्रीम को निकाल लिया है। डब्बे में सारा चारों तरफ मतलब बर्फ़ सा हो गया है। तो यहाँ पे हम जो है कि आइसक्रीम को देखेंगे, आइसक्रीम हमारे बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गया है और बहुत मतलब इसमें जो है आइस भी नहीं बना है कि अंदर आइस बन गया हो, वैसा भी नहीं बना। अब इसे हम एक चम्मच से निकाल लेंगे। अगर आपके पास स्कूप हो ना, आप उससे निकालिए। मेरे पास स्कूप नहीं था तो मैंने इसको चम्मच से ही निकाल लिया है। तो ये देखिए अब इसे हम क्या करेंगे, एक बाउल में निकाल लेंगे और इसको सर्व करेंगे। आइसक्रीम हमारा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बना हुआ है, एकदम क्रीमी आइसक्रीम बन के तैयार हो गया है। मार्केट से भी अच्छा, मार्केट से भी tasty ice cream जब हम घर पे बना सकते हैं तो हम मार्केट से क्यों इस आइसक्रीम को लाएं। हम इस आइसक्रीम को दो से तीन दिन, मतलब कि इतना ज़्यादा ये आइसक्रीम बना हुआ है कि इसको हम दो से तीन दिन भी खा सकते हैं। तो आइसक्रीम हमारा बहुत ही टेस्टी बना है। तो अगर आपको भी ये हमारी आइसक्रीम की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना ना भूलें और मेरे जो है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए।
मैं ice cream को आपके पास से दिखा रही हूँ। आप देखिए ice cream कितनी सॉफ्ट और कितनी क्रीमी बनके तैयार हुआ है। तो आप इस तरह से आप ice cream की रेसिपी आप घर में बनाइए, आप अपने बच्चों और अपने पूरी फैमिली मेम्बर के साथ एंजॉय करके खाइए। बहुत ही मतलब कि बहुत ही टेस्टी भी बनेगा और बहुत अच्छा भी लगता है। जब हम कोई रेसिपी घर पे बनाते हैं और वो रेसिपी बहुत अच्छी बनती है तो बहुत सुकून मिलता है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को thank you.